Hello everyone, welcome to our YouTube channel Nimbus Learning powered by Engineer Secondary Mahatransko AE की vacancy, जो पिछले साल जुलाई के अंदर रिलीज हुआ था 2023 के अंदर उस vacancy का जो reservation के चलते cancel हो गया था इस बार 2024 में notification उसको re-release कर दिया गया है student के protest के बाद, तो पिछले महीने रिलीज हुए इस notification, re-release हुए, इस notification के अंदर exam date दी गई है Mahatransko AE, Electrical Engineering, B.Tech students के लिए अगस्त और सितंबर के महीने के अंदर तो इस कम से कम समय में अपनी preparation को एकदम कड़क तरीके से आप करना चाते हैं तो Engineers Academy और Numbers Training आप लोगों के लिए लेकिया है एक best design किया हुआ कूर्स इस कूर्स के अंदर आप लोगों को complete theory के subjects जो भी dedicated technical recorded batch मिलने वाला है जिसके अंदर आपको सारे core subject machine, measurement, network, power system, basic electronics, control, digital, power electronics, EMFT and signal system इन सभी के recorded lectures मिलने वाले हैं तो अगर आपको किसी बीच subject के अंदर doubt है कि यह वाला subject मेरा week है आपको subject का पूरा का पूरा वीडियो, detailed वीडियो देखकर subjects अच्छे से prepare कर सकते हैं और उस subject का आपको printable PDF भी available हो जाएगा दूसरा, सर मेरे तो practice करनी है, theory मेरी अच्छी है प्रैक्टिस के लिए क्या है इस batch में कुछ है, जी हाँ इस batch के अंदर आपको detailed theory lectures मिलने वाले है जिसमें आपको हरे concept का clarity तो मिलेगा साथ इसाथ most expected 7000 plus MCQ के video lectures भी मिलने वाले है यानि अगर आपको लगता है कि आपकी machine अच्छी है आपको practice करनी है, go for the video lectures of MCQ साथ laptop पर भी देख सकते हैं, इस course की validity रखी गई है यह के लिए 2000 रुपे और 2 year के लिए 3000 रुपेज क्योंकि महा ट्रांस को के बाद महा डिसकॉम में भी vacancy tentative है syllabus लगबग same है, तो अगर आप 2 year वाला plan लेते हैं उसको prepare लेकर के preparation स्टार्ट करना चारे है और आपके मन में doubt है कि sir मेरे को कौन सा वाला subject शुरू में करना चाहिए तो अगर आपके basics अच्छे हैं तो आप जो है वो core subject में machine और power system से start कर सकते हैं अगर आपके basics आपको लगता है वी कि तो आप network से start कर सकते हैं तो preparation strategy की जहां तक बात है या फिर आप अगर best way to prepare करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आपको एक subject का theory उठाना चाहिए जो आपका weak है और एक strong subject के questions उठाने चाहिए जो आपके strong है तो आप एक time पर theory करते रहें tough subject जो आपको नहीं आता है और एक time पर आप question लगाते रहें उन subject का जो आपको बहुत अच्छे से आता है तो दोनों तरफ से आपकी practice बहुत अच्छे से होगी और इस कम से कम समय में इस course की साहता से आप maximum output exam में दे पाएंगे तो thank you so much for watching this video और इस course के बारे में आप अपने दोस्तों में भी share करें वीडियो को like करके अगरा चैनल पे नए तो subscribe जरूर कीजिएगा Thank you so much